हर्याना कॉंग्रिस की पूर्वध्यक्ष अशोक तउवर ने छोड़ी पार्टी 21 अक्टूबर को होगा विधान सबच्चुनाओं के लिए मतदान जी हाँ आपको बता देगी हर्याना विधान सबच्चुनाओं से पहले कॉंग्रिस को बड़ा जटका लगा है हर्याना कॉंग्रिस की पूर्वध्यक्ष अशोक तउवर ने कॉंग्रिस की प्राथ्मिक सदस्ता से इस्तिफा दे दिया है टिकट बंठवारे को लेकर अशोक तउवर कुछ समय से पार्टी से नाराज़ चल रहे थे अशोक तउवर ने पांच करोड रुपे में टिकट बेचे जाने का आरोप भी लगाया था आज उन्होंने पार्टी की प्राथ्मिक सदस्ता से इस्तिफा दे दिया है अपने टुटर एकाउंट के जरिये अशोक तउवर ने इस्तिफा देने की जानकारी दी हाली में अशोक तउवर ने कॉंगर्स पार्टी अध्यक्ष सोनिया गांधी को पत्र लिख कर सभी जिम्मेदारियों से मुक्त करने का अनुरोध किया था उन्होंने कहा मैंने पार्टी की सभी समीतियों और जिम्मेदारियों से राहत देने के अनुरोध के साथ सोनिया गांधी को एक पत्र बेह जा है मैं एक साधारल पार्टी कारकलता के रूप में काम करना जारी रखूँगा हाला कि पार्टी की प्राथ्मिक सदस्ता से इस्तिफादेने से पहले उन्होंने ट्वीटर पर पार्टी के सभी पदों से इस्तिफादेने का एलान किया था और कहा था कि वो प्राथ्मिक सदस्त के तोर पर पार्टी के माध्यम से जनता की सेवा करते रहेंगे लेकिन अब उन्होंने पार्टी की प्रात्मिक सदस्तिता से भी स्तिफा दे दिया है